सब्सक्राइब कीज़े इन्फोबी एरोर चैनल को ऐसे ही बाइक रिलेटेड वीडियोस के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हुशुबम और आज हम रिविव करेंगे निवली लॉंच पलसर 200NS ABS को सबसे पहले मैं दिल से दन्यवत करना चाहूंगा साइस सर्विस शोरूम का जिनकी वज़े से एफ वीडियो पॉसिबल हुआ है NS stands for naked sport सबसे पहले हम बाइक के feature and style के बारे में जान लेते हैं और साथी साथ देखते हैं की नया क्या क्या मिलता है इस बाइक में नया कलर आया है और ये काफी cool डिखता है paint finishing काफी अच्छे से की गई है और ये matte कलर है tank के उपर आपको pulsar नाम का 3D badging भी मिल जाएगी tail section में black, red, white color का combination है और वहाँ पे भी आपको NS200 की branding मिल जाएगी जो tail lamp है उसके उपर भी attractive graphics आपको मिल जाएगा tank का look एकदम muscular sculpted sharp है और tank call पे भी आपको 200 की branding मिल जाएगी जो काफी बढ़िया दिखती है गाड़ी में white color के allow wheels मिलेंगे और wheel के उपर red color की strip भी है जिससे wheels को एक unique look मिल जाता है साथी साथ bike में tubeless tires available है और पीछे white radial tire मिल जाएगा सबसे बड़िया बात का है तो यहाँ पे आपको pulsar trademark backlight switches मिल जाएगे वो काफी beautiful लगते है bike का aggressive wolf eye headlamp एकदम strong लगता है मुझे एक robot के face की तरह लगता है headlamp के just नीचे आपको position lamp मिल जाएगा वो भी attractive लगते है और pulsar का two line tail lamp मुझे बहुत पसंद है bike में आपको clip on handlebar मिल जाएगे जिससे आपको ride करने में आसानी होगी grab rail भी काफी sporty लग रहे है और एम मजबूत भी है गाड़ी में premium texture pattern split sit मिलेंगे जो rider और pillion को आगे जादा push नहीं करेंगे breaking के time गाड़ी में carbon fiber finish mudguard मिलेगा जिसका look एकदम देखते ही बनता है साथी साथ आपको engine call भी मिलेंगे वो भी काफी attractive है गाड़ी में tank pad भी available है अब बात करते है specification के बारे में तो आपको इस bike में part analog, part digital instrumental console मिल जाएगा जो tachometer analogly show करता है तो speedometer, aurometer, fuel gauge, clock, trip meter ए information digitally दिखाएगा और बाकी के indicators console पे available है engine की बात करें तो bike में मिलेगा 4 stroke, SOHC, 4 wall, liquid cool, triple spark, BS6 compliant, FI, DTSI, 199.5cc engine fuel injected engine का में short में बता दू तो air और fuel का mixture सही मात्रा में combustion chamber में जाता है और हर एक fuel drop optimize होता है जिससे आपके bike की power बढ़ेगी तो air engine 24.5 PS की maximum power deliver करेगा तो torque आपको मिलेगा 18.5 newton meter उसी के साथ आपको यहाँ पे coolant chamber भी मिल जाएगा गारी में 6 speed gearbox available है अब बात करते हैं braking के बारे में तो आपको इस bike में single channel ABS system मिल जाएगी ABS stands for anti-lock braking system जो आपके bike के wheel को एकदम से lock नहीं होने दिगी sudden braking scenario में तो आगे आपको मिलेगा 300 mm का disc brake और पीछे मिलेगा 230 mm का disc brake दोस्तों बहुत लोग confuse होते हैं कि इस bike में dual channel ABS है पर वैसा नहीं है ए पिछले disc के यहाँ पे आपको यह sensors मिल जाएगे तो इस bike में आपको single channel ABS system ही मिलेगी मतलब वो सिर्फ आगे के wheel पे ही काम करेगी बट braking काफी अच्छी है suspension का देखा जाए तो आगे मिलेंगे 37 mm के telescopic suspension और पीछे मिलेगा nitrox monoshock shock observer finally अब बात करते हैं dimension के बारे में तो इस bike की fuel tank capacity है 12 liter और bike की wheel की size है 17 inch और आगे आपको 100 by 80 का tire मिलेगा और पीछे मिलेगा 130 by 70 का tire length 2017 mm, width 804 mm, height 1075 mm, ground clearance 168 mm, wheelbase 1363 mm, curve weight 156 kg तो इस bike की एक showroom price in पून है 1,30,200 रुपिज के आसपास अगर आपको on-road price जानी हो तो और अगर आप पूने रिजन में आते हो तो size service showroom को contact कर सकते हो otherwise आप अपने नजदी की showroom में जाके on-road right चेक कर सकते हो तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो कैसा लगा comment box में बताईए और चैनल को subscribe जरूर कीजिए साथी साथी वीडियो को like और share जरूर कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए